हेलो दोस्तों, मैं हूं Dr Nadeem khan. मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं आज आपको बताऊं दोस्तों R13 homeopathic medicine के बारे में, जो बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन और बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं इसे आपको दिखा देता हूँ। ये कुछ इस तरह की होती है। ये R13 के नाम से जानी जाती है, यानी R13 के नाम से जानी जाती है। और दोस्तों HOMEOPATHIC की मेडिसिन है और जर्मन की मेडिसिन है। जर्मन की एक कंपनी है डॉक्टर रेकवेग, जो इसको बनाती है। और दोस्तों बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन। अगर आपको किसी भी तरह की piles है, यानी किसी भी तरह की बवासीर है, जिसको बवासीर बोलते हैं, तो उसमें दोस्तों बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन। अगर आपको piles दोस्तों ब्लीडिंग वाली है, जिसमें बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है, या आपको दोस्तों मस्से वाली piles है, जिसमें एनएस में दोस्तों बहुत ज़्यादा मस्से हो जाते हैं, या एक दोस्तों piles जिसमें खुजली होती है, बहुत ज़्यादा इचिंग होती है, तो अगर आपको दोस्तों किसी भी तरह की piles है तो उसके लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है और बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। दोस्तों इसमें मेडिसिन बता दूँ कौन कौन सी मेडिसिन डली हुई है और वे क्या क्या काम करती है। उसके बाद दोस्तों मैं इसका प्राइस भी बताऊँगा और कहाँ पर मिलेगी और आपको यूज किस तरह से करना है सब बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो अंत तक देखिए। तो दोस्तों सबसे पहले इसमें मैं मेडिसिन बता दूँ कौन कौन सी मेडिसिन डली हुई है और वे क्या क्या काम करती हैं। तो सबसे पहली जो मेडिसिन डली है इसमें एसिड नाइट्रिक डली हुई है, जो piles की बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। नेक्स्ट मेडिसिन में एस्कुलस। तो अगर दोस्तों आपको ब्लीडिंग वाली piles है तो उसमें बहुत अच्छे रिजल्ट देती है एस्कुलस। नेक्स्ट मेडिसिन में कोलिसोनिया। तो दोस्तों कोलिसोनिया बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। अगर आपको किसी भी तरह की piles है तो उसमें बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। नेक्स्ट मेडिसिन में ग्रेफाइटिस। तो दोस्तों अगर आपके एनएस द्वार में पिंपल्स हो जाते हैं या दाने हो जाते हैं या मस्से हो जाते हैं तो उसमें बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। और ख़ासकर अगर उसमें पीप सा निकलता है, पानी सा निकलता रहता है, तो ग्रेफाइटिस उनको ठीक करने में मदद करती है। नेक्स्ट मेडिसिन में हेमामेलिस। तो हेमामेलिस दोस्तों HOMEOPATHIC की रक्त रोकने वाली मेडिसिन भी कही जाती है, यानी खून रोकने वाली मेडिसिन भी कही जाती है। अगर आपको बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है piles में तो उसमें दोस्तों बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। और दोस्तों HOMEOPATHIC में अगर कहीं बहुत ज़्यादा यूज होने वाली मेडिसिन है हेमामेलिस। अगर कहीं से भी रक्त बहता है और नहीं रुकता है तो उसमें दोस्तों हेमामेलिस बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। तो अगर आपको piles दोस्तों ब्लीडिंग वाली है, खून बहता है, तो उसमें हेमामेलिस बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। नेक्स्ट मेडिसिन में काली कार्ब। तो काली कार्ब भी दोस्तों piles की बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, सभी तरह की piles को ठीक करने की बहुत अच्छी मेडिसिन है। नेक्स्ट मेडिसिन में लाइकोपोडियम। तो लाइकोपोडियम दोस्तों पेट को भी ठीक करती है। अगर आपका पेट ख़राब है तो उसको भी ठीक करने में मदद करती है और piles में बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। नेक्स्ट मेडिसिन इसमें नक्स वोमिका। तो दोस्तों नक्स वोमिका दोस्तों पेट की बहुत अच्छी मेडिसिन मानी जाती है और जो piles की बीमारी होती है वो पेट की कमी की वजह से होती है, जैसे बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन रहना यानी कब्ज रहना उस वजह से, या आपका पेट बहुत ज़्यादा गैस बनना, एसिडिटी रहना, इस वजह से बहुत ज़्यादा piles होने के चांसेस होते हैं। तो नक्स वोमिका बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है कॉन्स्टिपेशन की यानी कब्ज की। नेक्स्ट मेडिसिन इसमें पियोनिया, तो पियोनिया दोस्तों बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है पाइल्स की, सभी तरह की पाइल्स को ठीक करती है। नेक्स्ट मेडिसिन में सल्फ़र, तो सल्फ़र दोस्तों अगर आपको बहुत ज़्यादा इचिंग होती है पाइल्स में तो उसको ठीक करने में मदद करती है। तो दोस्तों ये थी इसमें मेडिसिन। अब मैं इसको यूज करने का तरीका बता देता हूँ आपको यूज किस तरह से करनी है। तो आपको इसे सिंपल से इस तरह से खोल लेना है। तो दोस्तों आपको ये अंदर से कुछ इस तरह की देखने को मिलती है। ये कांच की फाइल होती है, एक इसमें इंफॉर्मेशन पेपर भी निकलता है। कांच की फाइल होती है दोस्तों और बाईस एम एल की फाइल होती है। तो आपको इसे सिंपल से इस तरह से खोल लेना है। ये सील पैक होती है और दोस्तों इसमें ड्रॉपर लगा हुआ है। आपको इसकी पंद्रह से पंद्रह ड्रॉप दिन में तीन बार लेनी है। अगर आपकी एज बारह साल से ऊपर, अगर आप एडल्ट हैं तो दोस्तों आपको इसकी पंद्रह पंद्रह ड्रॉप दिन में तीन बार लेनी है। इसमें बूंद चुएंगी इस तरह से, एक दो तीन चार ऐसे इस तरह से पंद्रह गिन कर। आप चाहे तो इसे डायरेक्ट टंग पे भी ले सकते हैं और बेहतर ये रहेगा कि आप इसको आधे कप का आधा कप पानी में ले ले लीजिए, या आप इसको टंग पे भी डायरेक्ट जीप पे भी ले सकते हो, या आधे का आधा कप पानी लेना है या आधा कप लेना है और उसमें इसकी पंद्रह ड्रॉप डालकर दिन में तीन बार लेनी है, सुबह शाम दोपहर। और अगर आपकी एज बारह साल से कम है, ये दोस्तों बीमारी किसी भी एज में हो सकती है, पाँच छः साल में भी हो सकती है और किसी भी एज में हो सकती है। अगर आपकी एज बारह साल से कम है तो इसकी पाँच से सात बूंद दिन में तीन बार लीजिए। तो दोस्तों ये अब मैं इसकी एम आर पी बता देता हूँ। तो दोस्तों ये दो सौ पचास रुपये एम आर पी की आती है और होम्योपैथी के किसी भी मेडिकल पर उपलब्ध मिल जाएगी। आप चाहे तो इसे ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं, ऑनलाइन भी मिल जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और Bell icon को भी दबा दीजिए ताकि मैं तब भी नई वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।